ओम सिरीगने साइनम दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योग चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार सितंबर रविवार के रासी फलक के बारे में कि यह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पकोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी इने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज विध्यार्तियों को इंटर्व्यू वेक केरियर सम्मंदित परिक्षाओं में सफलता मिलने की पूरी संभवना है इसलिए अपनी पढ़ाई के परती एकाग रिचित रहें आपकी संतुलित दिन्चरिया की वज़े से अधिक्तर काम आज समय पर पूरे होते जाएंगे 37 दोस्तों किसी धार्मिक प्रवर्ति के व्यक्ति से आज आपकी मुलाकात आपकी विचारधारा में शकार अत्मक परिवर्तन लएगी तथा जीवन से जुड़े प्रते कार को करने का बहतरी नजरिया आज आपको प्राप्त होगा आर्थिक इस्तिती भी आज आपकी काफी अच्छी रहेगी रिष्टेदारों के साथ मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम बनेंगे और संबंदों में नजदी की आएंगी पिछले कुछ समय से जिन कार के प्रती आप मेहनत कर रहे थे आज उसके सुब परिणाम उमीद से जादा आपको प्राप्त होंगे धार्मे कार के प्रती आज आपका रुजहान बढ़ेगा पिछले कुछ समय से जिन कामों में रुकावट आ रही थी वे आज बहुती सहज और आसान तरीके से हल हो जाएंगे वस्त्र आबूशन जैसी खरीदारी में भी आज समय व्यतित होगा समय आपके पक्ष में हैं इसका सम्मान करें किसी सुब समाचार के मिलने से घर परिवार में आज खुसी का माहूल रहेगा आपकी मेहनत वे परिश्रम से कोई महत्पूर्ण कर रहे आज संपन होगा आपकी योगता और छमता पर परिवार के सदस से गर्व महसूस करेंगे अफ़ास में वरधी होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन भी आज संपन होगा दोस्तो आज का दिन आपके लिए पहुती अच्छा दिन इस सिद होगा दोस्तो आज आपको नए-नए सफलता है मिलने के अनी को योग हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों के साथ आज फिजूल घूमने फिरने में अपना समय वेर्थ ना करें अपनी शाररिक उर्जा को बना कर रखें आला स्वे मनोरंजन में समय वेतीत करने की वज़े से बनते कामों में रुकावट आ सकती है अपने महत्वपूर्ण दस्तावेज समाल कर रखें कोई इनका गलत इस्तमाल भी कर सकता है और इसकी वज़े से आपके स्वाभिमान को भी ठेस पहुँच सकती है संतान की गत्य विदियो पर पैनी नजर रखें बच्चों की समस्याओं को सांती पूरवक सुल जाएं उन्हें डाटने वे गुस्सा करने से उनके अंदर हिंता की भावना उपज सकती है कालपनिक बातों पर अधिक ध्यान ना देकर यथार्थ पर विश्वास करें परन्तु ध्यान रहे कि किसी भी कार्रे को करने से पहले उसके अच्छे बुरे पहलों पर आप विचार अती आवश्चा करें क्योंकि कुछ गलत होने की भी संभावना लग रही है साथी साथ आज अधिक तर समय घर से बाहर व्यतीत करना पड़ सकता है परन्तु सफलता प्राप्त करने के लिए मर्यादाओं का ध्यान रखना आपके लिए आवश्चक है कोई भी अनुचित कार रहे और आपका करोध पूर्ण वहवार आपकी योजनाओं को डग मगा सकता है शाफदान रहें दोस्तो दूसरों के सुजावों पर गंभीरता से विचार करें तता फिजूर खर्ची से बचें अचानक ही किसी प्रकार के महत्मपूर्ण खर्चे सामने आ सकते हैं साथ साथ किसी निकट संबंदी से भी मतबेद होने की आज पूरी संभवना हैं साफदान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जबकि लवलाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तो विवाहित जीवन आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों में आज काफी मजबूती आएगी प्रेम संबंदों के लिए आज का दिन बहुती आपके अनुकूल हैं परिवारिक गति विदियो में आपका शयोग और समर्पन वातावरण को और भी अधिक खुस नुमा बनाएगा तथा आपसे संबंदों में और अधिक नजदी कियाएंगी पती पतिनी के संबंदों में मधूरता रहेगी किसी भी महत्वपूर्ण कार्रे में अपने जीवन साती की आपसला हवस्च चले आज का दिन आपके प्रेम संबंदों को मजबूत बनाने के लिए एक बहुती अच्छा दिन शाबित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रह इस्तितियां आपके पक्ष में हैं कुछ अच्छे कार्रे आपके सफल होंगे तथा तरक्की के उचित अवसर आपको प्राप्त होंगे नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कार्रे को बहुत अधिक ध्यान पूर्वक करें कोई गलती होने की भी आज संभाव ना है दोस्तो देनिक आय में व्रत्ती होगी आयात नियात संबन्दित कार्रों में अधिक ध्यान केंद्रित करें कोई बड़ा अनुमंद मिलने की आज संभावना है नोकरी पेशा व्यक्तियों को अपना टारगेट उरा करने से तरक्की मिल सकती है आज कुछ नए अनुमंद मिलने की संभावना है कोई भी डील फाइनल करते समय समझदारी और सूजबूज से काम ले लाब के मार्ग प्रस्तत होने के आज योग बन रहे हैं अथे समय का आप भरपूर सदियुपयोग करें दोस्तों वैवसाई गतिविदियां आज सुचारू रूप से चलती रहेंगी परन्तु नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों को अपने कारों के पिरती थोड़ा साफधान रहने की वियाव सकता है अन्यता अधिकारी वर्ग की नाराजगी का भी आपको शिकार होना पड़ सकता है वैवसाई के विचार संबंदित रूप रेखा पर किसी भी कारे को आज इस्थगित करें आर्थिक सादनों में आज व्रद्धी होगी परन्तु किसी भी प्रकार के अनुचित कारे को करने से आपको बचना होगा दोस्तो प्रॉपर्टी से सम्मधित कारों में पेपर वर्क पर आप अधिक ध्यान दें जरासी साबधानी आपको किसी बहुत बड़ी मुसीवत से बचा सकती है दोस्तो बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज गिरने से या वाहन आदी से चोट लगनी की संभावना बन सकती है इसलिए आज आप अत्यादिक साफधानी वरतें वैसे आज आज आपका स्वास्त बहुत ही अच्छा रहेगा साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश वपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद तामेक के बरतन, लाल वस्त्र, गैहूं, गुड, लाल चंदन इन में से किसी भी चींज का दान आप भगवान शुरदेव के समरन करते हुए अवश्य करें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान शुरदेव के अशिरवाद से आपको वश्य ही विशेश लाब प्राप्त होगा और आपके समस्त कार रहें बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो शुच्य दिल से कमेंट स्बोक्स में जैशुरदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद